नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने मेहंदी का पेड़ लेकर आया हूँ, वृक्ष लेकर आया हूँ, पौधा लेकर आया हूँ। दोस्तों, दुनिया में सबसे प्रसिद्ध नाम है मेहंदी का और इसे हर कोई जानता है, पहचानता है, क्योंकि हर खुशियों के मौके में मेहंदी का इस्तेमाल किया ही जाता है। दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग हैं जो मेहंदी का पाउडर तो देखे हैं, लेकिन मेहंदी का हरा हरा पत्ता, फूल और फल नहीं देखे हुए हैं। तो मैं आज उन्हीं लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूं ताकि वह फल, फूल और इसके पत्तों को देख ले और वृक्ष को देख ले कि यह कैसा होता है। तो ये देखिए दोस्तों, हरे हरे मेहंदी का पत्ता है, इस तरह से होते हैं, पहचान लीजिए। और ये दोस्तों, यह मेहंदी का फूल है जो कि सफेद सफेद दिखाई दे रहा है और बहुत ही सुंदर खूबसूरत है। तो चलो दोस्तों, अब इसके फल को देखते हैं कि फल किस तरह का दिखाई देता है। दोस्तों, मेहंदी में तो किसी तरह कोई फल नहीं होता है, लेकिन ये बीज डायरेक्ट बीज ही होता है। देख लीजिए, यह बीज है मेहंदी का, कच्चा में हरा रहता है और कुछ पकने के बाद लाल और सूख जाने के बाद इस तरह से काले काले हो जाते हैं। तो दोस्तों देख लीजिए, इन्हीं बीजों से दूसरा पौधा उत्पन्न होता है। दोस्तों, मेहंदी एक छत्तेदार झाड़ी नुमा होता है और करीबन 10 से 15 फुट तक ऊंचा पाया जाता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस मेहंदी के पौधे को पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फायदे के बारे में जानें कि मेहंदी कितने बीमारियों में काम आता है और किन किन रोगों को यह दूर करता है। जैसे दोस्तों, हाथ पैर में अगर जलन होता है तो मेहंदी के पत्तों को पीसकर गेरू मिट्टी में मिलाकर हाथ पैर में लगाने से हाथ पैर की जलन जो है बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाते हैं। दोस्तों, यह मेहंदी का पत्ता पाचन क्रिया को मजबूत करता है। अगर किसी को गैस एसिडिटी है, बवासीर है या पेटों में किसी तरह कोई भी प्रॉब्लम है तो मेहंदी के पत्तों को करीबन पीस कर 5 ग्राम रस पीने से पेट के समस्त बीमारी दूर हो जाते हैं। लेकिन दोस्तों, पीते समय कम से कम 100 एम एल तक छाछ मिला लिया जाए तो फायदा बहुत जल्दी होगा। दोस्तों, इसके और भी फायदे हैं। उड़ते हुए झड़ते हुए बालों में मेहंदी के पत्तों का लेप लगाने से बाल मजबूत होता है, बाल का जड़ मजबूत होता है, बाल जल्दी झड़ता नहीं, गिरता नहीं। इतना फायदेमंद है यह मेहंदी का पत्ता। दोस्तों, मेहंदी के पत्तों के बहुत सारे फायदे हैं। जैसे किसी के आंखों में अगर जलन है, लालिमा है, तो मेहंदी के पत्तों को सूती कपड़ा में बांधकर पुटरी बनाकर और पानी में भिगाकर आंखों के ऊपर रखने से आंखों की जलन और आंखों की लालिमा कटता है, ठीक होता है, आंखों का हर एक प्रकार की बीमारी नष्ट होता है। दोस्तों, पके हुए बालों को रंगने के लिए पत्ती का पेस्ट लगाया जाता है, जिससे बाल जो है लाल लाल रंगीन हो जाते हैं और बहुत ही सुंदर दिखाई देने लगते हैं और मुलायम चमकदार भी हो जाते हैं। दोस्तों, मेहंदी के पत्तों का पेस्ट बालों में लगाने से बालों का डेंड्रफ, रूसी और जुआ भी खत्म हो जाता है। दोस्तों, यह मेहंदी का बीज दर्द के लिए भी काफी फायदेमंद है। इन बीजों को लेकर सुखाकर सूखे हुए बीजों को तिल के तेल में खूब पकाकर इसका तेल बनाकर रख लीजिए और दर्द के स्थान पे जैसे सांधी शोध है, गठिया का दर्द है या चोट मोच का दर्द है, इस प्रकार किसी भी दर्द पे आप मेहंदी का बना हुआ तेल इस्तेमाल कर सकते हैं, दर्द में आराम मिलेगा। दोस्तों, आधा सीसी के दर्द में भी मेहंदी के पत्तों को लेप लगाने से दर्द में आराम मिलता है। करना क्या है, मेहंदी के पत्तों को लेकर पत्थर के सिल में खूब बारीक पीस कर इसका पेस्ट तैयार कर लीजिए और सर और माथे में लेप कीजिए। माथों में लेप करने से सर का दर्द जो है बिल्कुल थम जाएगा, आराम मिलेगा। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों मेहंदी का पत्तों का लेप। दोस्तों, मेहंदी के पत्तों का काढ़ा से कुल्ला करने से दांतों के समस्त रोग नष्ट होते हैं। दांतों से खून निकलना या फिर बदबू आना या फिर पैरिया हो, मवाद आता हो, किसी भी प्रकार का मुंह के अंदर के रोग हो, छाले हो, तो मेहंदी के पत्तों का काढ़ा बनाकर आप इस्तेमाल कीजिए, आपके दांतों के समस्त रोग नष्ट हो जाएंगे, ठीक हो जाएंगे। इतना फायदेमंद होता है मेहंदी का पत्ता। दोस्तों, मेहंदी के पत्तों का पेस्ट बनाकर त्वचा रोग पे लगाने से हर प्रकार का त्वचा रोग नष्ट होता है, ठीक होता है। पेस्ट बनाने का तरीका यह है, 50 ग्राम मेहंदी के पत्तों में 10 ग्राम फिटकरी का पाउडर मिला लेना है और करीबन 5 से 10 एम एल तक नींबू का रस मिलाकर हर एक प्रकार के त्वचा रोग पे आप लेप कीजिए, ठीक हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा। इतना फायदेमंद होता है दोस्तों त्वचा रोग के लिए मेहंदी। तो यूं तो मेहंदी के और भी फायदे हैं। दुनिया में सबसे ज्यादा बिकने वाला, हर दिन बिकने वाला, उपयोग होने वाला यह मेहंदी दुनिया में सबसे ज्यादा फेमस भी है। तो चलो दोस्तों, आज की महत्वपूर्ण जानकारी हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.